नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम Greg Grandin द्वारा लिखित Fordlandia की समीक्षा करेंगे, जो अमेज़न पर एक बेस्ट सेलिंग बुक है। ये पुस्तक Henry Ford के ब्राजील में रबर की खेती के लिए एक अमेरिकी शहर बसाने के उत्साह और अंततः उसके असफल होने की अनोखी कहानी को बताती है। हम इस किताब के मुख्य पहलुओं और उसके ऐतिहासिक महत्व की गहराई में जाएंगे। Henry Ford ने 1920 के दशक में ब्राजील के अमेज़न वर्षावन में एक विशाल भूखंड खरीदा था। उद्देश्य था अपने वाहनों के लिए रबर का एक स्थिर स्रोत स्थापित करना। Fordlandia के माध्यम से Grandin हमें इस परियोजना के पीछे की सोच और इसके वैश्विक आर्थिक महत्व को समझाते हैं। इस खंड में हम देखते हैं कि Fordlandia के निर्माण के दौरान Henry Ford और उनकी टीम को किस प्रकार की भौगोलिक और सामाजिक चुनौतियों का सामना करना पड़ा। जंगली प्रकृति, मलेरिया और स्थानीय श्रमिकों के साथ संघर्ष इस परियोजना को असाधारण बनाते हैं। Fordlandia में Henry Ford ने अमेरिकी जीवन शैली और काम के तौर तरीकों को लागू करने की कोशिश की, जिसमें स्कूल, अस्पताल और गोल्फ कोर्स शामिल थे। Grandin बताते हैं कि कैसे ये प्रयास स्थानीय संस्कृति और परंपराओं के साथ टकराव में आए। Fordlandia की असफलता का विश्लेषण करते हुए Grandin हमें बताते हैं कि कैसे प्रबंधन की गलतियां, पर्यावरणीय नजरअंदाजी और आर्थिक मंदी ने इस उद्यम को डुबो दिया। यहाँ तक कि रबर के पेड़ों को बढ़ने के लिए उपयुक्त परिस्थितियों का अभाव भी एक महत्वपूर्ण कारण था। इस खंड में Grandin Fordlandia के वैश्विक आर्थिक और पर्यावरणीय प्रभाव पर चर्चा करते हैं। वो बताते हैं कि कैसे इस परियोजना ने दुनिया भर में औद्योगिकीकरण और उपनिवेशवाद की चुनौतियों को उजागर किया। Fordlandia के ऐतिहासिक महत्व पर प्रकाश डालते हुए Grandin हमें बताते हैं कि यह कहानी कैसे Henry Ford के आदर्शों और उनकी सीमाओं को दर्शाती है। ये हमें अमेरिकी सपने के अंधेरे पक्ष को समझने में मदद करता है। Grandin की लेखन शैली और शोध कार्य पर ध्यान देते हुए हम देखते हैं कि कैसे उन्होंने व्यापक दस्तावेजीकरण और गहरी अंतर्दृष्टि के साथ इस असाधारण कहानी को प्रस्तुत किया। उनकी विस्तृत जानकारी और सटीक विवरण Fordlandia को एक रोचक पढ़ाई बनाते हैं। Fordlandia की समकालीन प्रासंगिकता पर चर्चा करते हुए Grandin ये बताते हैं कि यह पुस्तक कैसे आज के समय में भी महत्वपूर्ण सबक प्रदान करती है, खासकर वैश्विकीकरण और पर्यावरणीय संरक्षण के संदर्भ में। Fordlandia एक महत्वपूर्ण पढ़ाई है जो हमें उद्यमिता, वैश्विकीकरण और पर्यावरणीय चुनौतियों के बारे में गहराई से सोचने के लिए प्रेरित करती है। Greg Grandin की इस कृति के माध्यम से हम Henry Ford के सपनों और उनकी असफलताओं की अनोखी कहानी से रूबरू होते हैं। अगर आपको यह विचार उपयोगी लगा हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।